अस्सलाम वालेकुम, Daraz complete course video number seven. आज हम सीखेंगे दराज पर अगर हमें पहला order आता है तो उसे process कैसे करेंगे। packing से लेकर corrier ऑफिस जाने तक ए टू जेड सारा कुछ गाइड करने वाला हूँ। वीडियो को एंड तक लाजमी देखना, बगैर टाइम वेस्ट किए स्टार्ट करते हैं अपनी वीडियो।
ओके जनाब, सबसे पहले आपने सेलर सेंटर लॉगिन कर लेना है। आपको कोई भी order आएगा तो वो आपके order एंड रिव्यूज़ में होगा, ठीक है। तो हम सबसे पहले order एंड रिव्यूज़ पे क्लिक करेंगे, उसके बाद हम क्लिक करेंगे मैनेज ऑर्डर्स, ठीक है। तो जैसे ही हम इस पर क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरह का इंटरफेस हमारे सामने आ जाएगा। अब यहाँ पर जो भी ऑर्डर्स हमें आएंगे तो वो इस जगह पर पेंडिंग में शो करेंगे, ठीक है। यहाँ पर हमें एक order आया हुआ है, इस order को पैक करने से लेकर corrier सर्विस तक ले जाने तक सारा कुछ मैं आपको समझाऊंगा कि पहले आपने क्या करना है, बाद में आपने क्या करना है, सारा कुछ। जैसे ही आपको कोई नया order आएगा तो वो शो करेगा पेंडिंग order में। अब देखिए ये order है हमारे पास और इसके आखिर में लिखा हुआ है रेडी टू शिप। तो सबसे पहला काम आपने यही करना है कि रेडी टू शिप पर आपने क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो इसका मतलब ये है कि आप रेडी हैं इस order को process करने के लिए। तो जैसे ही हम क्लिक करेंगे कुछ इस तरह का इंटरफेस हमारे सामने आएगा। order डिटेल लिखी होगी, corrier सर्विस लिखी होगी। तो मैं LCS यूज़ करता हूँ लेपर्ड, तो यहाँ पर लेपर्ड शो हो रहा है। यहाँ पर आपने अपना कोई भी आईडी लिख देनी है, मैं कोई भी नंबर लिख दें, वन टू थ्री कुछ भी लिख दें। मैं हर order पे एक ही नंबर लिखता हूँ, डबल ज़ीरो वन फाइव। तो इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। ये करने के बाद, लिखने के बाद आपने डन कर देना है, ठीक है। जैसे आप करेंगे तो आपका order पेंडिंग से निकल कर रेडी टू शिप में चला जाएगा। यानी कि अब आपने अपना नेक्स्ट काम करना है, इस order को process करना है। process करने के लिए क्या करेंगे, सारे ऑर्डर्स आपके पास रेडी टू शिप में शो हो रहे होंगे। जो भी पेंडिंग में आएगा तो पहला काम आप ये करेंगे, उसको रेडी टू शिप में लेकर आएंगे। जब आ जाएंगे उसके बाद आप उस पर क्लिक करेंगे और उसका shipping लेबल को प्रिंट करेंगे। वो भी process में समझाता हूँ। आपकी मर्ज़ी है एक साथ करें या आपकी मर्ज़ी है अकेले अकेले करके करें, ठीक है। अगर एक order है तो सिंपल एक ही करेंगे, अगर एक से ज़्यादा है तो सबको एक साथ कर लेंगे। तो यहाँ पर ऊपर प्रिंट लिखा हुआ है, इधर क्लिक करेंगे आप। उसके बाद बिल्कुल नीचे आएंगे तो यहाँ पर देखें ये लिखा हुआ है प्रिंट आ shipping लेबल। इसके ऊपर कस्टमर की सारी डिटेल होती है, जिससे पता चलता है corrier वाले को कि भाई इस इस order को कौन सी सिटी में लेके जाना है, किसके घर पे लेके जाना है। तो इसके ऊपर कस्टमर की सारी डिटेल होती है। तो ये मैं आपको प्रिंट करके भी दिखा दूंगा। तो अगर आपके पास प्रिंटर मौजूद है तो आप प्रिंट कर लें, अगर आपके पास प्रिंटर मौजूद नहीं है तो आप इसे सेव कर लें अपनी गैलरी में और किसी भी शॉप पर जाकर इसको प्रिंट निकलवा लें, ठीक है। एक तो प्रिंट आपको इस चीज़ की ज़रूरत है और दूसरी एक चीज़ और की ज़रूरत है, वो भी मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ बहुत आसान तरीके से। यहाँ पर मैंने order नंबर के साथ इसे सेव कर लिया है, ठीक है। अब मैं वापस बैक जाता हूँ। फॉर एग्जांपल अब मुझे चाहिए इसका मैनिफेस्ट लिस्ट। उसका मतलब ये होता है कि आप इस order को जब corrier वालों को देते हैं तो आपके पास सबूत होना चाहिए कि भाई मैंने ये order corrier वालों को दिया है। उसके लिए आपने मैनिफेस्ट लिस्ट को जो है प्रिंट निकालना होता है इसका भी।
तो इस पर क्या होता है, कस्ट order नंबर होता है, ट्रैकिंग नंबर होता है, ठीक है। इसको आप प्रिंट निकालते हैं और यहाँ पर उनका सिग्नेचर लेते हैं और इनका स्टैम्प लेते हैं। ये आपके पास सबूत होता है कि भाई मैंने अपना order जो है corrier वालों को दे दिया है, क्योंकि काफ़ी बार आपका order status update नहीं होता तो फिर हमें इसकी ज़रूरत पड़ती है। ये स्टार्ट में ज़रूरत पड़ती है, लेकिन जब आपका कनेक्शन जो है corrier वालों के साथ अच्छा हो जाता है, आप रेगुलर जाने लग जाते हो, तो फिर इस चीज़ की ज़रूरत नहीं पड़ती। मैं तो बेसिकली बहुत कम यूज़ करता हूँ इस चीज़ को, ठीक है। तो हर बार पैसे ज़ाया करने की ज़रूरत नहीं है। और इसकी ख़ास बात यह है कि आप पचास साठ ऑर्डर्स का एक ही प्रिंट पे ये सारा कुछ मैनिफेस्ट लिस्ट निकाल सकते हैं। तो ये मैं आपको प्रिंट करके भी दिखाता हूँ किस तरह से होगा। अब फॉर एग्जांपल दो का निकालना है तो मैंने दोनों को सिलेक्ट किया, ठीक है, दोनों को दोबारा करके दिखाता हूँ। दोनों को सिलेक्ट किया, इस, इस पर मैनिफेस्ट पे क्लिक करेंगे तो ये देखिए दो ऑर्डर्स का हमारे पास शो हो रहा है। तो इसकी टेंशन नहीं होती कि भाई इतने प्रिंट हो जाएंगे, ये वो, कोई मसला नहीं होता, ठीक है। तो यहाँ पर आप एक ही पेज पे ये सारे प्रिंट निकाल सकते हैं, सही है, कोई इशू नहीं है। आपने इस, इसे भी सेव कर लेना है, ठीक है। सेव करने के बाद अगर प्रिंटर मौजूद है तो खुद निकाल लें, अगर नहीं है तो फिर शॉप से निकलवा लें। तो मैंने भाई निकलवाए हैं और मैं आपको बताता भी हूँ क्या होगा। अब ये तो हमारा सिंपल सा process हो गया कि हमने प्रिंट निकाल लेने हैं, ठीक है। अब देखिए मैंने कुछ order शिप किए हैं। शिप का मतलब ये है कि ये ऑर्डर्स जो हैं मैंने corrier वालों को दे दिए हैं। रेडी टू शिप हो गया ना। अब जैसे ही आप corrier वालों को देंगे वो स्कैन करेंगे, रेडी टू शिप से शिप में चला जाएगा।
आपका order
ये कुछ ऑर्डर्स हैं जो कि मैंने डिलीवर किए हैं, मैं आपको दिखा देता हूँ ये कितने हैं, ठीक है। ये देखें एक, एक रो में हमने हंड्रेड सेलेक्ट किए हुए हैं, तो तकरीबन मैं तीन सौ, साढ़े तीन सौ या चार सौ order जो है वो डिलीवर कर चुका हूँ। ये नम, नीचे नंबर देख रहे हैं आप, वन टू थ्री फोर, इसका मतलब ये है कि एक पेज पे हंड्रेड ऑर्डर्स, तो टोटल चार सौ ऑर्डर्स मैं डिलीवर कर चुका हूँ जो कि कस्टमर के घर पे पहुँच चुके हैं, ठीक है। और शिप वो हैं जो अभी रास्ते में हैं। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ सेल भी हमें आई हुई है और चार सौ order में से तकरीबन दो टोटल रिटर्न आए हैं जो कस्टमर ने ओपन करके बोला है कि भाई मुझे ये चीज़ पसंद नहीं आई, क्लेम फाइल किया था और फिर रिटर्न हुआ है। और यहाँ पर एक महीने की सेल में आपको दिखा देता हूँ, एक महीने की सेल है तकरीबन छप्पन हज़ार रुपये, छप्पन हज़ार रुपये। इसमें थर्टी थ्री परसेंट से लेकर थर्टी फाइव परसेंट प्रॉफिट है, ठीक है। तो ये मैं जानता हूँ अभी न्यू हूँ तो ये कम है, इंशाल्लाह ऐसा ऐसा बढ़ जाएगा, ठीक है। बाद ये होता है shipping label, ठीक है। इसके ऊपर कस्टमर की सारी डिटेल होती है, पैसे लिखे होते हैं, कितने लेने हैं कितने नहीं लेने हैं, ठीक है। ये सारा कुछ इसके ऊपर लिखा होता है। corrier वाले क्या करते हैं, इसको स्कैन करते हैं, वो process भी मैं आपको आगे समझाऊंगा आपने क्या करना है, ठीक है। तो ये हो गया shipping label. आपको इस साइज़ का बनाना है कि ये पॉकेट में इजीली आ जाए, ठीक है। अब ये कुछ ऑर्डर्स मुझे आए हुए थे जिनको मैंने पैक कर लिया है। ये दिखाने का मकसद ये है कि कुछ लोग समझते हैं कि भाई एक दो order आता है कुछ भी नहीं होता। भाई order आते हैं, ठीक है। आप बस काम करने वाले बनिए, ठीक है। तो ये कुछ ऑर्डर्स आए हुए थे, इनको मैंने रेडी कर लिया। ओके, अभी मैं आपको सिखाता हूँ कि आप अपने order को कैसे पैक करेंगे। एक order आपको पैक करके दिखाता हूँ। सबसे पहले आपने फ्लेयर जो होता है, ये फ्लेयर अपनी प्रोडक्ट के हिसाब से लेना है। तीन साइज़ होते हैं, स्मॉल, मीडियम और लार्ज। जैसी आपकी प्रोडक्ट है उस टाइप का आप फ्लेयर यूज़ करेंगे, ठीक है। ना ज़्यादा बड़ा हो ना ज़्यादा छोटा हो। इसके अलावा अगर आपकी प्रोडक्ट बॉक्स में आने वाली है तो आप बॉक्स यूज़ करेंगे। तो ये देखें, ये फ्लेयर मैंने ले लिया अपने प्रोडक्ट के हिसाब से। ये जो shipping लेबल है ना, ये आपकी पॉकेट में आना चाहिए, ये ना हो आप बड़े पेज पे प्रिंट निकलवा लें। आप एक पेज पे दो या तीन shipping लेबल प्रिंट करवा लिया करें, ठीक है। तो ये आपने इसके अंदर ऐड कर देना है। उसके बाद इसे मैं छुपा रहा हूँ क्योंकि इसके ऊपर कस्टमर की डिटेल है। इसके ऊपर ना एक पन्नी सी होती है और उसके नीचे ग्लू होता है। आप इस पन्नी को जब हटाएंगे ना तो ये चिपक जाएगा और ये पॉकेट के अंदर महफूज हो जाएगा। इसी को यूज़ करते हुए जो शिपिंग Corrier सर्विस होती है वो कस्टमर तक आपका order पहुंचाती है, ठीक है। इसको स्कैन करती है। तो ये हमने ऐड कर दिया, ये फट जाएगा, अभी निकलेगा नहीं। उसके बाद हमने अपनी प्रोडक्ट को जो है अपने फ्लेयर्स के अंदर डाल दिया है, ठीक है। इस तरह से आपने ऐड कर देना है। अगर आपकी प्रोडक्ट बॉक्स में डालने वाली है तो आप बॉक्स यूज़ करेंगे, छोटे shipping लेबल में डालने वाली है तो छोटा shipping लेबल यूज़ करेंगे। अब इसके ऊपर एक पन्नी होती है, उसे हमने हटाकर इसे हमने इस तरह से इसके ऊपर चिपका दिया। अब याद रहे अपनी जो आप, आप न्यू होते हैं तो अपनी ये देखिए ये एक नंबर लिखा हुआ है यहाँ पर, ये यूनिक होता है हर फ्लेयर का। आपने जब पैक कर रहे हो तो इसकी एक वीडियो बना लिया करें ताकि आपके साथ कोई स्कैम ना हो सके। और इस नंबर को आपने ज़ाहिर रहने देना है, इससे ऊपर ऊपर चिपकाना है, इस नंबर को ख़राब नहीं होने देना, ये यूनिक होता है, ठीक है। उसके बाद ये सारे ऑर्डर्स हमने पैक कर लिए हैं, इसे हम जा रहे हैं Corrier सर्विस को देने के लिए, ठीक है। और यहाँ पर हमने बाइक अपनी बाइक पर रख लिया है, स्टार्ट कर ली बाइक, पहुँच चुके हैं लेपर्ड Corrier सर्विस में।
ओके जनाब, तो ये हमारे पार्सल्स हैं, हम आ चुके हैं लेपर्ड ऑफिस में और ये हमारे भाई बैठे हुए हैं, ठीक है। इनको आपने जस्ट आ करना इस तरह से दे देना है।
अस्सलाम वालेकुम।
कैसे हो भाई? ठीक हो?
ठीक यार।
तबीयत ठीक है? मज़े में, शुक्र अल्लाह ताला का। बस आपने इससे रिसीविंग और स्टैम्प पे साइन ले लेना है और कुछ नहीं करना, ठीक है भाई? ये स्कैन कर देना।
ठीक है, ओके हो जाएगी डिस्प्ले।
ओके okay thank you.
Orders courier service को देने के बाद उनका काम है स्कैन करना। आपने क्या करना है, आपने मैनिफेस्ट लिस्ट पर उनका साइन और स्टैंप ले लेना है। इसके ऊपर सारे ऑर्डर्स होते हैं, order नंबर्स होते हैं जो कि आपने Corrier सर्विस को दिए होते हैं। वो इनको सबको चेक करके आपको साइन और स्टैंप लगा कर दे देते हैं। काफ़ी बार क्या होता है, order status update नहीं होता Daraz पे, तो हम क्या करते हैं, हम कंप्लेन फाइल करते हैं कि भाई हम order दे कर आ गए हैं, हमारा स्टेटस अपडेट नहीं हुआ। खैर ये बात की बातें हैं, जब कोई मसला आता है तब की बात बता रहा हूँ। लेकिन ये जब आपके पास सबूत आ गया, दे दिए हैं, तो आपके order स्कैन हो जाएंगे, आपके order कहीं नहीं जाएंगे। होप्स हो कि वीडियो पसंद आई होगी। Thank you so much for watching. अगर मैं कुछ भूल गया हूँ, कुछ रह गया है तो आप कमेंट बॉक्स में हाईलाइट करें, मैं भी इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बता दूंगा। Thank you so much for watching. अल्लाह हाफिज़।